आज हम बनाएंगे दही तरका की रेसिपी जो स्पेशली रोटियों के साथ बहुत अच्छी लगती है बहुत ही जल तयार हो जाती है ये रेसिपी उथेंटिक दही तरका की रेसिपी से थोड़ासा अलग मैने के रेसिपी बनाई है चोटी इसके टेस्ट को नेक्स लेवल तक लेकि जाता है तो इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें इसके लिए हमें एक कप दही चाहिए और यहां पे दही बिल्कुल फ्रेस लेनीए आपको मेक्शूर क थिक होगा तो टेक्शर बहुत ही अच्छा हैगा और यह देखे अची तरह से मैंने इसे मिला लिया है साइट कर देते हैं इसे अब हम इसके लिए तरका तयार करेंगे जिसके लिए एक पैन में तीन टेबल स्पून तेल गरम किया मैंने तेल हमारे जैसे गरम हो जाएगा एट करेंगे आधा चोटी चम्मक जीरा इसके साथ ही यहाँ पे डाला है मैंने दो हरी मिर्च इसे बारी चॉप कर लीजे इसकी कॉइंटिटी कम ज्यादा कर सकते हैं यहाँ पे आधा इंस्टुक्रा अध्रक को भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया है अब डालेंगे इसमे दस– बारी करी लशूण को फाइनली चॉप करके सारे मसाले पहले से त्यार कर दिजे क्योंकि तरका फटा-फट बंता है एक छोटे साइस की पैस को भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया है इसे भी आठ कर देंगे यहाँ पैड क्या त्री पत्ता ले लिजिए दों से तीन तक भूलना है इतने में सारे मसाले भी भून जाएंगे उसी के साथ और ये लगवक डेर से दो मिलेट हो गया इने भूनते हुए और आप देख सकते प्यास करन गुलाबी हो गया है भागी सारे मसालों का भी कच्छा फ्लेवर ख़तम हो चुका है तो इस स्टेज पे हम इसमे सुखे मसाले आधा चोटी चमच धनिया पॉडर आधा चोटी चमच करम मसाला पॉडर इसके साथ ही जाएगा आधा चोटी चमच कश्मीडी लाल मिर्च पॉडर एक चोटाई चोटी चमच से भी कम हल्दी पॉडर एट कर देंगे और यहां पे एट किजिए नमक स्वात के तो यहां पर मैंने दो इल्फिगेस ऐड़ किये हैं जो ऑथेंटिक दही तरफा की रेसिपी में एड़ ही होते हैं किश्मिश और कसूरी में थी तो आप सरूर एड़ करके बनाईएगा इसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे में दही एड़ कर देंगे इसमें विस्कर के रख तो यहां पर आप देख सकते हैं दही बिल्कुल नहीं फटा है बिल्कुल क्रीमी टेक्शर आया है तो जैसे ही मसाले के साथ मिल जाए जाए तो इसका फ्रेम तुर्ण तॉफ कर दीजिए और इसे सर्व कीजिए करमा गरम या फिर ठंडा करके यह दोनों ही तरफों से बिल्कुल मत बुलिएगा इस रैसीबी का इंगेंस लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक से कर जाएगा वहां से चेक कर सकते हैं तब तक की लिए स्टेए हैल्थी स्टेए ब्लेस्ट और थैंक्यू फो वाचिंग